अभी तो सौदीन नहीं हुए हैं, करीब 6-7 लाख लोगों ने इसका लाब लिया है। इतनी बड़ी मात्रा में लोग अपनी 3-4-4 साल से बीमारी जेल रहे हो और आज अगर उसको मुक्ती मिलती हो, तो मैं उसे कैसे असफ़र मान सकता हूँ। मेरे लिए तो सबसे बड़ा संतोष का विशह है। दुनिया आज क्लाइमेट चेंग, ग्लोबल वार्मिंग चर्चा करती हो। और भारत को कभी उसमें दोशी माना जाता हो। दुनिया में परियावरन खराब करने वाले देशों में हमारी गिंती होती हो। उस देश को दो हजार अठारा में उनाइटेड नेशन्स अगर चेंपियन आफ अर्थ है वोड़ दे करके एनवार्मेंट की प्रोटेक्शन का लीडर के रुप में देखें तो इससे बड़ा गर्व क्या हो सकता है। हमारा देश आजात हुआ इतने साल हुए। अठारा हजार गाउं ऐसे थे जब मैं आया बिजली नहीं थी। इसी दो हजार अठारा में सभी गाउं में बिजली पहुँचने का काम पूरा हुआ। यह सफलता नहीं है तो और क्या है। स्पॉर्ट्स का ख्षेतर देखिए। दो हजार अठारा में जो स्पॉर्ट्स हुए। इन स्पॉर्ट्स में भारत के बच्चों ने बहुत कमाल के आए। नम्मर अप मेडल्स भी जादा आये हैं। और टीर टू, टीर थी सिटी, इवन गाउं के बच्चे, गरीप परिवार के बच्चे, आजदेश का नाम रोसन कर रहे हैं। पैरा अजलेट्स के मैं भी भारत के बच्चों ने बहुत बड़ी कमाल करके दिखाई है। यहने एक प्रकार से खेल कुद लो, अब 104 सेटलाइट का आस्मान में जाना रेकॉर्ड होता है। वज्यानी को काम देखिए। बंपर क्रॉप, 2018 में बंपर क्रॉप हुआ है। यह भी अपने आप में है। यहने कोई भी क्षेतर देख लीजिए, भारत अनेक प्रगती की उचाईयों को पार करता चला गया है। पुराने सारे रिकोर्ड तोड़ता गया है। और इस अरत में मैं देखूं तो 2018 का सवार भारत के लिए भावती उजवल सवार समय रहा है। वो तुम्हें मानती हो लेकिन मैं चुनावी असफलता के बारे में कह रही थी। चुनाव को लेकर पांच राज्य में चुनाव हारी है बीजेपी और आप रधान मंतरी हैं बीजेपी सरकार की, NDA सरकार की तो क्या आप इसे एक हार नहीं मानते हैं, इसे असफलता नहीं मा पहली बात है तेलंगणा और मिजवरम वहां भारतिय जनता पार्टी सत्ता पर आएगी ऐसी बात ना कोई सोचता था ना कोई कहता था ना बीजेपी कहती थी जिन तीन राज्यों की आप चर्चा कर रही है चत्तिस गड़ में साफ साफ नतीजा आया जिसमें भारतिय जनता पार्टी का पराजय हुआ लेकिन दो राज्यों में हंग एसेंबली बनी है दूसरी बात है कि 15 साल की एंटी इंकमन्सी को ले करके हमारे लोग मैदान में थे और स्वाभाविक है कि हमें जो कुछ भी कमी हुई है उसकी हम चर्चा भी कर रहे हैं और योजना भी कर रहे हैं लेकिन उसके साथ साथ पिछले दिनों हरियाना में स्थानिय स्वाराज के चुनाव हुए है सारे चुनाव हम जीत गए हैं त्रिपुरा के अंदर 90-95% विक्टरी आमारी हुई जमू कश्मीर में 74% पोलिंग हो और भारतिय जिनतापाड़ी या भारतिय जिनतापाड़ी के साथ जुड़े हुए लोग चुनाव जीत करके आजाएं सभी पंचाय तुमा तीस पहतिस हजार लोग विजय होकर करके आजें जीत और हार यही एक मांदर नहीं होता है आप वोट शेर और सीट के बारे में कह रहे थे जहां जहां आपने कैंपेइनिंग के इन इलेक्शन्स में वहां पर वोट शेर जो है सीटों में तबदील नहीं हुई और कुछ राजनेतिक विशेशर्ग और मीडिया कह रहे हैं कि ऐसे लग रहा है जैसे मोदी वेव या मो नंदन करता हूं क्योंकि जब वो यह कहते हैं तो इस बात को स्विकार करते हैं कि मोदी मैजिक नाम की कोई चीज है मोदी लहर है इस बात को वो स्विकार कर रहे हैं लेकिन साथ सार ये भी देखिए आप 2013-14 के कालखन के अख़बार निकाल दीजिए टीवी निबगेट न नहीं है मोदी जीट नहीं सकते मोदी आकर कर एक कुछ नहीं कर सकते हैं कि मैंन धारा वो यह. अब उनकी जिम्मेबरी हैं कि जिनके लिए वो काम करते हैं उनके लिए उनको कुछ नोकुत तो narrative set करना पड़ेगा कुछ नोकुत तो बोलना पड़ेगा और इसलिए इस बात की मुझे खुशिय है कि unको इतना सुख्रार करना पड़ा है कि मोदी लहर नाम के कोई बात है, मोदी मेजिग नाम के कोई बात है, जहां तक मेरा सवाल है, मैं समझता हूँ कि लहर सिर्फ और सिर्फ जनता की आशा आकांग्षाओं की होती है, लहर सिर्फ जनता को हमारी आशा आकांग्षाओं कौन पुरी कर पाएगा, उस विश्वास की होती है, और हिंदुस्तान में युवाँ पीडी के एस्पिरेशन्स बढ़े हैं तो मैं समझता हूँ ये अपने आप में नया उमंग, नया उत्सा, नया विश्वास का बातावन पैदा कर रहे हैं पर opposition parties ये मानके चल रहे हैं कि अगर Modi wave नहीं है या Modi magic कम हो गया है तो BJP को 180 से कम मिलेगा और 180 एक club 180 group है तो वो एक anti-Modi या non-Modi factor को लेकर चल रहे हैं क्या ये हो सकता है आप ये picture कर सकते हैं कि 2019 के चुनाव में एक 180 से कम आ सकते हैं BJP के पहली बात है कि अगर वो इस प्रकार के हिसाब किताब नहीं लगाएंगे और ऐसी बाते नहीं फैलाएंगे तो उनके गड़बंदन में लोग कैसे जुड़ेंगे उनको अपने गड़बंदन में लोगों को जोड़ने के लिए कुछ न कुछ तो बड़ी-बड़ी बाते दिखानी पड़ेगी और ये अपनी परिस्तितियां बचाने के लिए ये बाते बनाई जा रही है कोई साइंटिफिक चीज है कि ये इतना क्लब डिकना क्लब रहा ये तो एक लिमिटेड मैंने जो वर्क कहा जो 2013-14 में भी यही लोजिक था उस समय भी 200 से कम बली क्रब की चर्चा इसी टोली ने की थी ये सैट अप परसन जो मैं कहा रहा हूँ उसको आप भली बाती जानते हैं कोड है तो ये उनके लिए उनकी नेरेटिव चलता रहता है जहां तक भारती जनतापाटी का सवार है हम हमारे देश के सामान्य मानवी की समध्दारी पर अविस्वास न करें मैं सभी पॉलिटिकल पंडिकोतों को ये कहता रहा हूँ कि हम सामान्य मानवी की समध्दारी पर भरोसा करें आखिन हिंदुस्तान का सामान्य मानवी को इस सरकार का ऐसा क्या अनुभव हुआ है कि जिसके कारण 2019 में इस सरकार से ओधूर जाने की कोशिश करेगा 2013-14 की हिडलाइन क्या हुआ करती थी और आज हिडलाइन क्या होती है तो सामान्य मानवी इन सारी बातों को समझता है और मेरा देश की जनता जनारदन पर भरोसा है मेरा देश के युवाओं पर भरोसा है अगर आप ठीक है अगर उनके नारेटिव पे ना जाएं इसलिए तो हिंदी हार्ट लैंड में जहां आपकी इतनी जड़ स्ट्रॉंग थी अब वहाँ पर कॉंग्रेस की सरकार आ गई है तो कॉंग्रेस मुक्त भारत का जो गोल था आपका वो तो साकार नहीं हो पा रहा मैंने इसकी बहुत बड़ी व्यक्षाट विस्तार से की है पहले भी की है आज कर रहा हूँ से नहीं है देखिए कॉंग्रेस के लोग भी कहते हैं कि कॉंग्रेस एक सोच है कॉंग्रेस एक कल्चर है इतने सानों तक मुख्य धारा में वो कल्चर रहा और उसके कारण कम अधिक मात्रा में हिंदुस्तान के राजलितिक जीवन का वो कल्चर बन गया सभी देलों में कुछ न कुछ रूप से पहच गया और वो कल्चर क्या जातिवाद परिवारवाद वाउशवाद अंडेमोक्रेटिक करप्शन भाई पतिजावाद इसके आसपा से राजलितिक कल्चर यहने कॉंग्रेस इसको प्रमुक्तया प्रतिनिदित्व करती हैं मैं जब कॉंग्रेस मुक्त कहता हूँ तब मैं इस प्रकार की सोच के खिलाब इस प्रकार के कल्चर के खिलाब देश को मुक्त कराना चाहिए और मैंने यहाद तक कहा है कि कॉंग्रेस को भी कॉंग्रेस कल होना चाहिए लेकि दुर्भाग है कि हाज देश को एक बहुत बड़ी कमी महसूस हो रही है कि कॉंग्रेस उस काम को करने में भी विफल गई है दो हजार तो हजार सत्रा तक शायद मोदी अमिच्शा फैक्टर को एक कहा जाता था कि you cannot beat this combination लेकिन अब ऐसे लगता है जैसे कि यह जो एक leadership है इसको जिम्मदारी लेनी होगी कि it's that magic is not there you're losing elections you're losing तो फिर अगर narrative आपका अगर इतना सफल है तो फिर ऐसे क्यों हो रहा है कि election हार रहे है तो leadership को क्या responsibility नहीं लेनी चाहिए पहली बात यह है कि जो लोग वे कहते हैं कि भारतिय जनता पार्टी नरेंद्र मोदी और अमित सहा के कान चलती है तो वो लोग भारतिय जनता पार्टी को न जानते है न समझते है भारतिय जनता पार्टी विश्वकी सबसे बड़ा संगटन है पोलिंग बूथ की मजबूती पर भारती जनता पार्टी चलती है मेरा बूथ सबसे मजबूत इसके लिए हमारा कायरकरता 365 दिन लगा रहता है और इसलिए एक या दो लोग ही भारती जनता पार्टी चलाते हैं ये उन लोगों की सोच है जनताओं का नेतरुत्व है उस नेतरुत्व के बलबुते पर समाज का विश्वास पैदा हुआ है उसी की क्यूमिलिटिव एफेक्ट होती है कि भारती जनता पार्टी सबका साथ सबका विकास इस मंत्र को लेकर के जन विश्वास को जीतते हुए प्रगती कर रही है भारती जनताओं पार्टी ने जिस गती से प्रगती की है उसको कोई इंकार नहीं कर सकता है और बार बार ये कहना एक बीजेपी हारती चली जा हारती चली जा रही है इससे हारताओं नहीं होती है भारती जनताओं पार्टी पूरा आत्मविश्वास के साथ बरी पार्टी आगे बढ़ रही है और 2019 में भी देश की जनता पर जिसका भरोसा है वो हम लोग है जनता के भरोसे पर समर्पिद है हम लोग है और जनता के साथ जुड़े हुए कोई लोग है तो हम लोग है दो हजार अठारा में यह जो चुनाव हुए बहुत से राजनितिक विशेशग के कहते हैं दे रीजन फॉर दे लॉस एक तो नोटबंदी और फिर GST के पूर इंप्लिमेंटेशन अगर आप पीछे देखें तो क्या नोटबंदी की जरूरत थी उसके अब्जेक्टिव्स जो थे वो आप देखिए हमारे देश में बार बार खबरे आती थी काला धन काला धन और कोई इस बात से इंकान नहीं करता है कि देश में पैरलल एकोनोमी चल नहीं थी इसको कोई इंकान नहीं कर सकता उद्योगपतियों के गर से वापारियों के गर से बाबूओं के गर से बिस्तर के नीचे से नोटे मिलती थी बोरे भर भर के पड़ी हुई नोटे निकली पड़ी रे मिलती थी ये सारी चीजें इस बात का दियो तक है कि हमारे देश में formal economy की बहुत अनिवारियता थी ये parallel जो economy थी इसने देश को एक प्रकार से भीतर से खोखला कर दिया था नोड़ बंदी ने सबसे बड़ा काम किया है और जो आने वाले दिनों में देश को बहुत ही मजबूती आर्थी ग्रूप से मजबूती देने वाला है और वो है ये जो बोरे भर भर करके नोटे पड़ी रहती थी वो banking व्यवस्ता में आई है दूसरा आज आप नई PD से बात करो वो कहते हैं हमारे माबाप को जो करना पड़ा करना पड़ा वो जमाने में साथ टैक्स रिजिम ऐसी थे अब हम इमानदारी से करना चाहते हैं एक इमानदारी का माहूल बना है दूसरा आप पहले के तुलना में टैक्स नेट में जो संख्या थी वो बड़ी है इसको क्या कहेंगे इसके सबरता कहेंगे और नहीं कहेंगे आज लोगों को बैंक्टिंग सेक्टर के मध्यम से खुला काम करने का इच्छा जग रही है इसको हम अच्छा मानेंगे और नहीं मानेंगे तो आज सायद हम इतनी बड़ी मातरा में नोटों के धेर होते हमारे देश में शायद चीजे चलाना मुश्किल हो जाता पर ऐसी जटका देनी की ज़रूरत थी क्या यह जटका नहीं है जी एक साल पहले हमने देश को कहा था कि यह एक व्यवस्ता है अगर आपके पास इस प्रकार का धन है तो आप जमा कराईए और उस में से आपको इतना इतना धन देना पड़ेगा आपको मतद मिल जाएगी लेकिन पहले की सरकारों की तरह उन्होंने सोचा मोदी भी ऐसा ही है तो बहुत कम लोग आगे आए ठीक है अच्छी मातरम आए थे फिर भी पहले की तुलना में ज़्यादा आए थे फिर भी जो स्थिती थी उसकी तुलना में कम था उसके बाद मैंने एक बार मीडिया के माद्दम से कहा था कि ये इसका फाइदा उठाईए पार्लमेट भी विकाहा था अगर हम इसका फाइदा नहीं उठाते हैं तो परिस्थितिया ठीक करने के लिए हमको कोई कदम उठाने पड़ेंगे ये रातो रात नहीं हुआ है जी एक साल भर ये प्रक्रिया चली है बार बार कहा गया है उसके बाद ये करना पड़ा है और ये देश के स्वास्त के लिए ये करना जरूरी था आर्थिक स्वास्त के लिए करना जरूरी था जहां तक आर्थिक विकास का सवाल है अब कोई भी ववस्ता बदलते हैं तो इवन रेल भी जब पटरी बदलती है तो स्पीड थोड़ी कम होती है अब इसका बात का इंकान नहीं करते हैं इवन मनमान सिंग जी जब प्रधान मंतरी थे फैनास मिनिस्टर थे अब जब इकनाम के करन लेकिन बाद में बाद में स्थिटी समझती चली गए आज हम भी हमारे जी ग्रोथ रेट था वो पुरी तरह पहुंच गए हैं लेकिन एक सफाई की जरुरत थी उसको हमने सफलता पुर्वक किया है और अब एक मानसिक अवस्ता भी बनी है देश की इस तरब जाने की सिर्ध आपने ब्लैक मानी की बात की पैरलल एकॉनमी की बात की तो क्या एकनॉमिक ओफेंडर्स जिनको आपने कहा था कि आप उनको भारत वापस ले आएंगे वो अभी भी महिल चोकसी हो जाए नीरव मोधी हो जाए विजय मल्या अभी वो बाहर हैं वो जो अबजेक्टि यही दोस्ताना चलता लूटना है लूटते चले देना है देता चले खाना है खाता चले तो फिर उनको भागना भी नहीं पड़ता इन लोगों को भागना इसलिए पड़ रहा है कि यहां पर उनको कानून नियमों का पालन करना पड़ेगा पाई पाई चुकता करने पड़ जो भागे हैं उनको लाने के लिए आंतराष्ट्रे कानून होते आंतराष्ट्रे नीतीनियम होते उसका पूरा पूरा उप्योग किया जा रहा है ऐसे भगोणों के लिए मजबूत से मजबूत हमने कानून बनाए उनकी संपती जबत करने का कानून बनाए इतना ही नहीं स्वस्त हुँ कि पहले इस देश से भागे हुए कोई वापिस नहीं आए इस सरकार के समय भागे हुए लोग आज नहीं तो कल कभी न कभी आएंगे डिप्लोमेटिक चैनल से भी प्रयास हो रहा है कानूनी तरीके से भी प्रहत्न हो रहा है कानून बना करके संपत्ति जबत करने के दिशा में भी प्रयास हो रहा है और हम हिंदुस्तान का पाई पाई जो चुराने वाले लोग हैं हम पाई पाई वापिस लाने के लिए प्रतिबुद्ध है दूसरा कभी आंतराश्ट्रे फॉर्म में मैं नया नया था मैं G20 में कहा था पहली मेरी G20 सम में मैंने काने धन और बैंक एकाउंट में जो पैसे रखे जाते हैं विद्धेशों में जो एक प्रकारत हैं बन चुके हैं उसके समने में विस्तार से वीशे रखा था और पहली बार G20 समीट में सभी देशों ने मिल करके इसको गंबीर समस्या माना था उसको टेरिजम फं देंगे तो आने वाले समय हमें वो रियल टाइम जानकारी देंगे और 2019 के बाद ये करीब करीब रियल टाइम जानकारीयों का सिलसला सुरू हो जाएगा और इसलिए ब्लैक मनी को वापिस आना ही पड़ेगा सर आपके सारे स्पीचेज दो हजार तेरा से जो भी स्पीचेज थे 2G, 3G, CWG, दामाज जी इस पर स्पीच पर स्पीच देरे जा थे लेकिन ये लोग तो अभी भी लोदी गार्डन में सेयर करते नजर आते हैं कोई जेल नहीं किया ऐसा है कि जमानत भी भी तो है जो जमानत पर है वो शायर कर सकते हैं कानून रोकता नहीं है लेकिन ये भी मानना पड़े जा कि इस देश का फर्स फैमिली जिसको बना बोला जाता था चार-चार पीडी से जिन्हों ने देश को राज किया है उनको जमानत पर निकलना पड़े और वो भी पैसों की हेरा फेरी में ये बात अपने आप में बहुत बड़ी है और जो सैट अप पीपल है जो उनकी सेवा में लगे हैं वो ऐसी चीजों को दबाने में लगे रहते ह ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है इस देश के भुत्पुर्व वित्तमंत्री उनको आज अधालत के चक्र काटने पड़ते हैं ये कोई छोटी बात नहीं है लेकिन कोई भारतिय जनता पार्टी का विरोधी है इसलिए उनको तकलिव हो इस पक्ष के हम नहीं है तो देश चल नहीं सकता है और इसलिए न हमारा किसी व्यक्ति से समंद इसमें को लेना देना है न किसी संस्ता से लेना देना है मेरिट के आधार पर डिपार्टमेंट प्रोफेशनली काम करें अधालत जो फैसला सुना है उसके आधार पर आगे बढ़ना चाहिए लेकिन देश ज़्यादा इंतजार करना नहीं चाहता है और इसलिए ऐसी चीज़े लटकनी नहीं चाहिए इंतजार नहीं करना चाहता है इसलिए मोदी जी को वोट दिया ये कहते हैं लोग लेकिन पांच साल लग गए और अभी भी कुछ हो नहीं रहा ये देश को विश्वात है कि पांच साल में इतना सारा हुआ है इसलिए मोदी पर ज़्यादा परोसा है चलिए GST के मामले में इसको राहूल गांदी गबर सिंग टैक्स या फिर ग्रैंड स्टूपिड थॉट कहते हैं क्या आप मानते हैं कि टैक्स इंप्लिमेंटेशन में कमिया रहे गई इसलिए काफी रोल बैक करना पड़ा और इस टर्म को आप कैसे कहते हैं गबर सिंग टैक्स जो है मतलब जबरन कोई टैक्स लगाया जाए मुझे लगता है जिसकी जैसी सोच होती है वैसे उसके शब्द होती है और इसलिए उसमें मेरा उलजना उचित नहीं होगा दूसरा विशह है क्या जी एस्टी की प्रक्रिया हो हिंदुस्तान के सभी राजनितिक दल सर्वसम्मति से की है कि नहीं की है प्रणव मुखर जी जब फाइनांस मिर्श्ट हुआ करते थे तब से जी एस्टी का सिलसिला चला है और इसलिए जी एस्टी सभी राजनितिक दलों ने देश में एक अच्छी व्यवस्ता लाने की सोच का बैसे पनपी हुई व्यवस्ता है दूसरा पार्लामेंट में सर्वसम्मति से ये सब पारित हुआ है तीसरी बात है क्या GST आने के पहले देश में tax rate क्या था क्या मेरे मीडिया के मित्रों के भी जिम्मेवारी नहीं है कि देश के सामाने माल उसको सब पता नहीं होता है लेकि हमें बताना भी तो चाहिए सरकार बार-बार बता दी हमारे देश में 30-40 प्रतिशत tax वाली चीज़े थी 30-40 प्रतिशत और hidden tax हुआ करता था सामाने मालू को पता ही नहीं चलता था और लोग लेते थे पैसे बार-बार tax लगता था हर मुकाम पर tax लगता था GST के कारण इस simplify हुआ आज 500 से ज़्यादा चीज़े जीरो tax में आ गई जो किसी समय बहुत उंचे tax हुआ करते थे पिछले दिनों हमने GST बनाने के बाद करीब 12-1200 ऐसी चीज़े जो जीवन सामाने जीवन की जुरुत है कोई 18 परसन कोई 12 परसन कोई 5 परसन कोई 0 परसन इतना नीचे लिया है और इसमें भी हमार अमात है कि इस काम को हम लिगातार करते रहते क्योंकि हम feedback लेते हैं समभात करते हैं लेकिन ये निर्णे भारत सरकार नहीं करती है देश को आपको भी समझाना चाहिए GST council में निर्णे होते हैं GST council में एक प्रकार से सभी राज्य सरकारे होती है union territory होती है उसमें एक भारत सरकार होती है सब की equal position है वहाँ कोई उपर नहीं कोई नीचे नहीं सब बराबर के हैं भारत सरकार भी एक राज्य के बराबरी ही है पूडी चोईरी और भारत सरकार दो equal है वहाँ पर तो इसलिए वहाँ पर कॉंग्रेस की सरकारे भी हैं ये सारे निर्णे हुए हैं पार्लामेंट में सर्वसंबती कॉंग्रेस हैं जी एस्टी में सर्वसंबती वहाँ भी कॉंग्रेस हैं जी एस्टी के अंदर सर्वसंबती में कॉंग्रेस के भी मुख्यमत्री हैं अब वो गली दे रहे हैं क्या अपनी ही सरकारों को गली दे रहे हैं क्या और इसलिए सिर्फ राजनेती होला करना यह उचित नहीं है जहां तक GST एक नई व्यवस्ता है कोई यह दावा नहीं कर सकता है कि भारत जैसे विशाल देश आपने देखा होगा हर राज्य का जब बजेट आता है और टैक्सिस के समन में जो बात गोशित होती है उसके बाद उस राज्य में बहुत होला होता है और सरकार राज्य में जो गोशित करती है पांच-छे फिर उसमें उपरनीचे करना पड़ता है और जब बजेट फाइनल पास होता है तो उसमें वो छुटी दे दे आप देश के सभी राज्यों में जिस वीशे को लेकर कर के हो हला होता था उनके उनके में होता था वो जिये श्री के गांड सम एक जगह पे होता है इसलिए बड़ा लगता है बढ़ा लगता है लेकिन मिल बैट करके इसको ठीक करने का प्रयास किया जाता है दूसरा इतनी बड़ा परिवर्तन लाते हैं टेक्नोलोजी डिवन है तो बहुत से छोटे वापारियों को थोड़ा अंकमपट हुआ है और यह तो हम भी मानते हैं कि थोड़ा तो अंकमपट हुआ है लेकिन सरकार की जिम्मेवारी क्या है कि सम्वेदन सिल्टा के साथ उनको समझे उसकी समस्या का समाधान करे तो ऐसी जितनी बाते हमारे सामने आती हैं हम जीएस्ट्री काउंसिल में रखते हैं जीएस्ट्री काउंसिल उसका सरली करन में हम मिल बैठ करके आगे बढ़ते हैं अभी हमने दो महत्वपूर फैसले करना हम चाहते थे कि एक जो 20 लाग रुपिया तक की जिम्मेवारी हमारे वापारियों को है उसकी सीमा हम 75 लाग करकर करके उसको मुक्ति देना चाहते थे कुछ रिजर्वशन से कुछ स्टेट के तो आखर के कमिटी बनानी पड़ी कमिटी का नेने आ जाएगा तो मैं वानता हूँ बहुत बड़ा काम हमेरे लोगों का हो जाएगा उसी प्रकार से ये जो अंडर कंस्ट्रक्शन मकानों के लिए टेक्स जीस्टी और फिनिश मकान के लिए जीस्टी उसमें भी हम जैसे रेस्ट्रॉंट के लिए हमने किया कुछ नहीं भी 5% में सब कर देंगे उस दिशा में हम जाना चाहते थे उसमें भी कुछ लोगों के रिजेरोशन से तो जीस्टी में नहीं कर पाए अब वो कमिटी को गया है हम कोशिश करेंगे जितना जल्दी वो भी अगर हो साके कमिटी रिपोर्ट कर दें तो इसलिए हम लगातार जीस्टी सरल बने जीस्टी केंज्यूमर के बेनिफिट को एक प्रकार से सुरक्षित रखें उस दिशा में चलते चले जा रहे हैं इतने कब समय में इतने बड़े देश में इतनी वीवीतताओं के बीच ये एचिवमेंट जो हुआ है वो छोटा नहीं है फिर भी हम मानके चलते हैं कि हर चीज इतने बड़े देश में सुधरने के लिए संभावना होती हैं हम लगातार बड़ाव कर रहे हैं लगातार नहीं नहीं चीजे ठिक कर रहे हैं सर आपका जो एक लॉयल कमिटेड वोटर बेस जो है वो है व्यापारी वरकिंग क्लास मिडल क्लास आपने पुरूचरी का जिकर किया वो जो जैन साब जिसने वो सवाल पूछे थे वो भी वो ही मिडल क्लास वरकिंग क्लास व्यापारी था और वो भी वो ही सवाल पूछ र परते रहते हैं लेकिन हमें कुछ राहत नहीं मिलता क्या मिडल क्लास के लिए आपके पास कुछ है जिसे उन्हें राहत मिल जाए पहली बात है मिडल क्लास के विशे में हमारी सोच हमें बदलने पड़ेगी मिडल क्लास कभी भी किसी की दयादान पर जीने के स्वभाव का नहीं है वे स्वाभिवान से जीने वाला वर्ग है और देश को चलाने में बहुत बड़ा योगदान देना वाला वर्ग कोई है तो मद्यमबर ये समाज है नीचे का तबका है उसको कुछ मिलना चाहिए इसकी पोजिटीव सोच रखने वाला भी मिलल क्लास का है और इसलिए भारत में मिलल क्लास की चिंता करना हम हमारा दाईट तो समझते हैं देश हित में भी हमारा दाई सिर्विस लेने हैं कि वह हमें वोट देता है। देश हित में भी हमारा मत हैं कि भारत का बढ़ता जाता जो मिल्ल क्लास भलक हैं उसकी चिंता करीजिए। अब जैसे महंगाई है। आप 2013-2014 से निकालेए। इंफलेशन क्या था। फिर मैं कहता ह अखमारों के कतरन निकाल के देख लीजिए। आज क्या है जी हम 2-3% पर लेके आएगे इंफलेशन जो 18-18% पर पहुंचा था। इसका सीधा बेनेफिट किसे को हुआ है तो मध्यमबर को होता है। महंगाई अगर कंट्रोल होती है तो सबसे बड़ा जो सुविदा बढ़ मान लीजिए हम एजूकेशन में मेडिकल सीटे बढ़ाते हैं बहुत बड़ी मातर में बढ़ाई इसका सबसे पहला बेनिफिशेरी कौन है मिडर क्रास की जो एश्पिरेशन से उसको मैंने एड्रेस किया उडान योजना अगर हम लाते हैं और 25 रुपिय में देश का ट्राफल करने वालों से जादा आज हावाई जहाद में ट्राफल करने वाली संख्या हो गई है यह कौन लोग है मिडर क्लास है उसको जाने की संभावना बनी तब जा रहा है दूसरा मिडर कास के एस्पिरेशन के वाले काम कैसे हो जैसे यह आईश्वान भारत ही उजणा लगता तो ऐसा है कि वो गरीबों को पांच लाक रुपे तक की बिमारी में मदद करना है लेकिन इसके कारण इतनी बड़ी संख्या में देश में अस्पताल बनेंगे इसके कारण देश के अंदर इतनी बड़ी मात्रा में अस्पताल में लोगों की ज़रुत पढ़ीगी यह स का सबसे बड़ा बेनिफिशरी कोई है तो मिडल कास का व्यक्ति है हमारे देश में मिडल कास को घर बनाना हो तो कभी बैंकों से ब्याज में रियायत उनको नहीं मिलती थी दोड़ बंदी के बाद हमने मिडल करास को घर बनाने की जो लोन है आज अगर वो 20 लाख रुपी की क घर बनाता है, तो पांच सार के बाद जो बैंक में उसको मदद मिलेगी, उसकी बचचत करीब 5-6 लाख रुपया होगी, मिडल कास के परिवार के 5-6 लाख रुपया मकान में बच जाना, ये बहुत बड़ी काम है, ये हमने किया है, उसी प्रकार से मिडल कास के लोगों को आर करने के लिए जो हमने विजना बनाई है, जिसका परणाम है, कि आज दुनिया में हम तीसरे चोथे नमबर पर, दूसरे तीसरे नमबर पर हम पहुँच गए हैं, स्टार्ट अप इको सिस्टम से, इसका लाख भी, जो एस्पिरेशनल यूथ है, मिडल कास का, वो हिम्मत का स गया, उसको बेनिफिट हुआ है, इनकम ट्रेक्स में जो मदद मिली है, उसको बेनिफिट हुआ है, पैंशनर, जो कभी 13-14,000 रुपया उसका पैसा का देना पड़ता था, वो आज उसको 2-5,000 रुपया देना पड़ रहा है, तो कोई भी विशे ले लिजे, मैसीमम अगर स आले रिकास के लिए होगी है, चलिए तो फिर मैं आप किसान के बारे में कहती हूँ, बहुत से लोग कहते हैं कि किसान के लिए मोदी जी ने इतना नहीं किया, जितना कि वो कहते हैं, और राहुल गांदी ने जो लोन माफ किया है, उसको आपने लॉली पॉप कहा, अब जूट रहे हैं बाहर बैठे हुए तो उन्हें तो लगेगा कि राहुल गांदी उनके साथ है या कॉंग्रेस पार्टी गरीबों के साथ है किसान के साथ है इसके लिए आप क्या कहेंगे पहली बात है कि यह जूट बोलना लोगों को भ्रमित करना उसको मैं लॉलिपॉप कह आओ दूसरी बात है कौन सा जूट से जैसे कि हम सब किसानों को कंद्रिमाप किया हकीकत है नहीं किया हकीकत है नहीं किया है आप उनके अपने सर्कूलर देख लीजिए तो इस प्रकार का जूट और भ्रमित करने वाली बातों से फायदा नहीं है दूसरी बात है कि भारत सर लोग सबस्क्राइदक करें की क्या सब्रक्राइब लोगों को घूछ हो नहीं बोलना सब्सक्राइब और कोई जिम्मेवार राजनीतिक दल हो तो उसने बिलकुल नहीं होना चाहिए तीसरी बात है अगर कर्ज माफी से किसान का जीवन मुक्त होता है मुदध होती है तो बिलकुल करना चाहिए लेकिन क्या हुआ है इस देश में पहले भी सरकारों ने देविलाल जी के जमाने भी कर्ज माफी की थी दोजार आट नो के चुनाव जीतने के लिए कर्ज माफी की गई थी बार बार कर्ज माफी करने के बाद भी ऐसी क्या कमी है विवस्ता में कि किसान कर्जधार बन जाता है और सरकार को चुनाव और कर्ज माफी चुनाओ और कर्जमा फिका चलाएना चलता है तो उपाई ये हैं कि किसान को मजबुत बनाना एमपावर करना बीच से लेकर बाजार तक सारी व्यवस्ताओं को सुविधा देना अब मुझे बताईए बीच किसान को अच्छा मिलना चाहिए नहीं मिलना चाहिए हमारी सरकार से लटकी पड़ी थी सीचाई योजनाओं को हमने पाती का लाखो करोन रुप्या लगाया है और उसको हमने किसान को पानी पहुंचाने का काम किया चुनाव जितने के लिए सीचाई की क्या जूरत थे वो लाखो करोन रुप्य में ऐसे ही कह दें तम आप कर दो आपने यहीं तो मैं कहरा हूं जब उस तक पहुंचते हैं कि दुप पुरा कीजिए ना यानि हम जो कर रहे हैं वो तो यूँ यूँ ऐसे दोड़ा चलता है जी है मेरा कहना है किसान को कर्ज होता क्यों है उसकी समस्याओं का समाधान कर सभी कर्ज में हमें यह स्थीची बनानी चा करता था उसको लगता भी जो उसकी फसल के एले जमीन ठीक नहीं थे में पढ़ोषी करता है वो करता है सौहालहे दो क्रॉप के of के बिच में एक और लिया जा सकता है उसको समझाने लगी है पल्सीए कभी जाता नहीं था कम लागत वाली का है आज पल्सीए वह जा रहा है तो उसी का परणाम है कि फसल जादा पैदा हुई है लेकिन उत्पादन के बाद वैल्य एडिशन हमने बहुत बड़ा भ्यान चला है किसानी ओजना के दोरा और उसमें हम फूड प्रोसेसिंग वैल्य एडिशन उस पर काम कर रहे हैं हमारी यहां कोल्ड स्टोरेज की चेंज बनाने की दिसाम हम बहुत तेजे से काम कर रहे हैं बैरएंसिंग को बनाने के लिए हम बहुत तेजे से काम कर रहे हैं transportation हमारे देश में ऐसी घल्ती होती थी कि जहां चावल पैदा होता है वहां का चावल वहां पहुचाने के बजाए वो कहीं और ले जाते थे जहां चावल दूसरी जगा कम पैदा होता है वहां से उठा करके आले आते थे रेलिवे का खर्चा करके लगाते दें हमने जोनिंग करने का प्रहास किया कि पहले जहां उत्पादन होता है और वहां जो ज़रूरी आता है वह वहीं पहले पुरा करो ताकि यह वैरेंटेर बढ़ता न चला जाएं तो ऐसी छोटी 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 चीज़े इतनी की है कि जिसका परणाम है अब किसान को हमने अन दाता से ज़्यादा जोड़ करके अब कुर्जा दाता भी बनाना चाहते हैं हम चाहते हैं को अपने खेत में फसल के सिवाय के समय पर सोलार पैनल से बिजली पैदा करें हम सोलार पॉम दे रहें ताकि बिजली का बिल ना आए वो सोलार पॉम से अपनी खेती करें उसकी कॉस कमाई दूसरा MSP किसानों की कई सानों से मांग थी कि भेर स्वामी नाथन कमिशन को लागू करके डेड़ गुना लागत का MSP दिया जाए 22 फसलों में हमने निर्णे कर लिया अगर 2007 में जब ये स्वामी नाथन कमिशन का रिपोर्ट आया उन्होंने MSP लागू कर दिया होता तो धीरे धीरे दे वो विवस्ता परफेक्ट बन गई होती और किसान कर्जदार नहीं हुआ होता लेकिन वो करने के बजाए चुनाव जीतने के रास्ते खोजना तीसरी बात है हम देश के किसानों को समझाना ये मिडिया की भी जिम्मेवारी है क्या कर्ज माफी करके किन किसानों को फायदा होता है कितने किसानों को फायदा होता है देश का बहुत कम वर्ग ऐसा है जो बैंकों से लोन लेता है जादातर किसान साहुकार के पास से लोन लेता है और ये जब सरकार योजना बनाती है तो उसमें वो किसान नहीं आता है जो किसान को मरना पड़ रहा है वो इस व्यवस्था का हिस सा नहीं है वो से बार है और इसलिए यससरप चुनावी स्टंड किये जा रहे हैं फिर भी अगर राज्य सरकारें करती हैं तो हम उनको रोकते नहीं है हमने किसी सरकार को नहीं रोका हैं कुछ वाजबाव सरकारों ने भी किया है तो जिस राज्य की जैसे सुविधा होगी वो करेंगे हम किसी को रोकते नहीं है लेकिन इस समस्या का समाधान दूर करने के लिए भारत सरकार कमिटेड है किसानों के ताकत बढ़ाने के लिए कमिटेड है किसानों के समस्याओं का समाधान करने के लिए committed हैं और इसके लिए किसानों को empower करने के लिए जितने कदम उठाए जा सकते हैं उसको पूरी तरह उठाने का हम प्रहास कर रहे हैं अगर मैं अब एक issue पर बात करूँ जो आपके party के बारे में हैं आपके party के जो workers हैं पार्टी हमेशा leaders हो या workers हो एक emotive issue हो रहा है योधिया में राम temple का मसला अब उसको लेकर जैसे आपने triple तलाख में आप ordinance ले आएं तो राम मंदिर को लेकर ordinance लाना क्या is it a problem नहीं ला सकते हैं राम मंदिर अभी तक सिर्फ emotive issue ही क्यों बनके रहे गया है देखिए triple तलाख का ordinance सुप्रिम कोड के judgment आने के बार लाया गया है सुप्रिम कोड के judgment के पहले नहीं लाया गया है और सुप्रिम कोड के जज्वन के प्रकाश में लाया गया है और इसलिए हमने भारती जनता पार्टी अपने मैनिफेस्टों में भी कहा है कि समिधान की मर्यादाओं में हम इसका समाधान करेंगे इस बात का कोई इंकार नहीं कर सकता है कि आजहादी के सत्तर साल भात सरकारों में बैठे हुए लोगों ने इस मसले को रोकने के लिए भरपूर प्रयास किया है आज भी मामला सुप्रीम कॉट में है एक प्रकार से पुर्णता के किनारे पा करके बैठा हुआ है मैं कॉंग्रेस के साथियों से विशेश्चुप से बिंति करता हूं कि देश की सांती सुरक्षा भाईचारे के लिए अगरह करता हूं कि वे उनके अपने वकिलों को कॉट के अंदर इस मसले में रुकावट द्रालने वाले एजंडा से बाहर निकाले रुकावटे न करे और सभी वकिल बित्र जो भी कॉंग्रेस से जुड़ी हुए है जो इस ही बन सकता है मैं जो कहता हूँ कोट के अंदर कॉंग्रेस के वकील जो आडगे डालते हैं वो बंद हो नयाई की प्रक्रिया को दनाउसे न तोला जाए और मामला नयाई पालिका में है उसको पूर्ण किया जाए नयाई पालिका से आने के बाद सरकार की जिम्मवरी जहां शुरू होती है हम पूरी तरह प्रयास के निगले त्यार हैं। स्लोगन था सबका साथ सबका विकास। तो अब आब बताईए कि ये इन सेक्योरिटी मुसल्मानों में क्यूं है और इसके लिए आप एक एमपथी क्यूं नहीं आरी बीजेपी के लीडर से। ये गलत हैं सरासर निंगन ये हैं। दूसरी बात है क्या ये 2014 के बाद शुरू हुआ है। तो ये समाज के अंदर आई हुई एक कमी का भी परणाव है। इस थिति को सुधारने के लिए हम समने मिलकर के प्रयास करना चाहिए। मैं इस सरकार में ये होता है और उस सरकार में वो होता था उस चर्चा को बढ़ाने के पक्षमें नहीं हूँ। एक भी गटना हो गलत है। ये मेरा स्पस्ट मत है। दूसरी बात है कि मात्मा गांदी जो कह रहे थे, अचरे विनोबाजी भावे कह रहे थे, भारत के समिधान में जो भावनाओं को प्रगट किया गया है, उसका भी आदर करना हम सब की जिम्मेवारी है। देश के सभी नागरीकों की जिम्मेवारी है। हम दूसरे की भावनाओं का आदर करें, तो हमारी भावनाओं को भी रक्षा होती है। ये माहुल बनाने में सभी समझदार लोगों ने रोल करना चाहिए। तीसरी बात है, दुनिया में अरब कंटी के एक बहुत बड़े उन्होंने एक बहुत अच्छा अर्टिकल लिखा था, मैंने एक आथ साल पहले पढ़ा था। इन्होंने कहा भारत से हमने सीखना सी, ये दुनिया के लोग कह रहे हैं कि जहां विश्व के सभी संप्रदाय हैं, बहुत बड़ी मात्रा में जनसंग्या हैं हरे संप्रदाय की लेकिन इतने प्यार से मिल जूल करके जीते हैं, रहते हैं, जबकि हम एक ही संप्रदाय में मानने वाले लोग मारने काटने पर तुले हुए हैं। ये गल्प कंट्रीज के अंदर से लिखा हुआ एक मुस्लिम स्कॉलर का आर्टिकल है। भारत को गर्व करना चाहिए कि हम स जुनाव के पहले अस्विष्णा लोगों को देशने रख जाती है, डाल लगना चाहता है, तो किसे का लोगों का एजन्डा होता है, ऐसे वेक्तिकर टिकाटी पड़ी के तुछ सबका साथ सबका विकास, अठारा हजार गाउं में बिजली नहीं थी, हम ये पूछने नहीं गए कि किस संप्रदाय का गाउं था और अठारा हजार गाउं को बिजली है, हम सहुभागी होजना से आगे बढ़ रहे हैं, देश के अंदर चार करोड परिवार ऐसे ध्यान में आए कि जिन के पास बिजली नहीं है, हम ये नहीं पूछते किस संप्रदाय से हैं, वो मंदि जाता है, मज्जित जाता है, गुदवारा जाता है, ये हमारा काम नहीं है, चार करोड परिवारों के घर में बिजली का दिया जलना चाहिए, हमने तहे किया कि माताए बहने चूला जलाने से लकडी की चूले से धूएं की जिन्दी की जीती हैं, हर एक को उससे मुक्ती दि मामला पहुंचे उस दिशा मैं लगे हैं पांच करोड़ शे करोड़ के करीब पहुंचा दिए आंठ करोड़ तक पोंचाने का लग्स हैं और वो भी हम पूरा करके रहेंगे यह राजनीती खिंसा जो मामला है यह केरल में करनाथक में और Бेंगॉल में ये एक काफी पेचीदा मसला है आप इस बारे में क्या कहना चाहेंगे ये बहुत बड़ा दुरभाग है कि लोक तंत्र में विरोधियों की आवाज दबाने के लिए से कोई भी कृति कहीं पर भी होता है देश के प्रधान मंत्री के तौर पर भारती जनता पाटी के कार करता क मैं इसकी घोर नेंदा करता हूं हमने बहुत भुगता है अब देखिए पश्चिम मंगाल में भारती जनता पार्टी को अपने लोकतंत्रिक अधिकारों को भी प्रगट करने से रोक दिया जाए कोट के दर्वाजे खटकटाने पुड़े चुनाओं में हमारे लोगों को ज सब्सक्राइद दिन हमारे कारकृता हो रही है मैं अशा में इसको भुगत रहे भारत के लोगतंद्र के उजवल भवशule Sur escuch के लिए सभी राज़लितिक दनों को सोच ना पड़ेगा यह कि रास्ता सए और मैं भारती जनता पार्टी के दो कला करता हूं उनके परिवारन जनों को विश्वाद hvad की कि ऐसी किसी भी हिंसा के ब्रहुति को सरकार स्विकार नहीं करती हैं, किसी भी दल के साथ हो, किसी भी दल के द्वारा हो, इसको स्विकार नहीं करती हैं, हर किसी को न्याय मिले, उसके लिए हम प्रतिबत हैं, हम राजे सरकारों से भी आगर कर रहे हैं, राज सरकार अपनी जि यह उजागर होकर के रहेगी, आज भले कुछ रोगों को रक्षा मिलती हो, लेकिन यह सब उजागर होकर के रहेगी, और मैं इसकी गोड निंदा करता हूँ. 2019 के चुनाव के लिए आप तिंग्स इन प्लेस की ऐसी राजनेतिक हिंसा ना हो और इलेक्शन बिलकुल ही नॉन वाइलेंट तरीके सब आएगी, हिंदुस्तान में हिंसा को कोई स्थानी नहीं हो सकता है, चुनाव हो तब हिंसा नहीं हो, बाकी समय हो ये भी तो नहीं चल सकत चुनाव तो एक तपका होता है लेकिन हिंसा किसी भी रूप में नहीं होनी साहिए और राजनितिक धनलों को अपने आपको इस दिश्द में ट्रेम करना होगा अपने अएक्रेट करना होगा आपने कहा आप उन्हें में स्ट्रीम में लाना जाते हैं लेकिन जब सबरी मला का इशू आ जाता है वहाँ सबरी मलाई में आपकी पार्टी कन्वेंशन, ट्रिडिशन, कस्टम्स उसमें फस जाते हैं तो एक समुदाय के लिए कस्टम्स, ट्रिडिशन क्यों और दूसरे समु दुनिया के अंदर के जो इस्लामिक कंट्रीज हैं कि बहुत एक इस्लामिक कंट्रीज ने टीपल तलाग पर प्रतिवन लगाया हुआ है इसलिए ये संपरदाय का आस्ता का मासला नहीं है अगर वह होता तो दुनिया के सभी देशों में तिपल तलाग चलता होता लेकिन दुनिया इवन पाकिस्तान में तिपल तलाग पर रोख है कानूनन रोख है इसका मटलब हुआ कि यह जेंडर एक्विलिटी का मसला बनता है सामाजिक न्याय का मसला बनता है ये धार्मी आस्था का नहीं बनता है तो दोनों को अलग किजिए दूसरा भारत इसमत का है और भारत सभावसे इसमत का है कि सभी को समान हक मिलना चाहिए हिंदुस्तान में कुछ मंदिर ऐसे भी है जिसके मंदिर की अपनी माननेता है एक छो उस नहीं जाते हैं कुछ मंदिर है जहां यह है तो इसमें सुप्रीम कौड की जो महिला जज का जिजमेंट है उसको बारी की से पढ़ने की ज़रूत है इसको किसी राजनीतिक दल को एट्रिबूट करने के आवशकता नहीं है उन्होंने एक महिला के नाते भी समस्या को देख शाता था ऐसे लग रहा है कि जैसे वह बनता जा रहा है लेकिन जंदर बावु नइडू कहते आं कि की सी रर का जो घटबंधन बन रहा है उसका समर्थन मोदी जी दे रहे हैं तो इसमें आप बता क्लारियरटी मोद जोसो मर जोक्त्री बन रहें और मेरा इतना अज्यान होए तो संभव नहीं है। अब उनका तेलंगणा के प्रती जो द्वेशभाव पड़ा हुआ है और अभी चुनाव में तेलंगणा के जनती ने जिस प्रकार से उनका हाल बेहाल कर दिया है तो उनकी पीड़ा कहीं जलकती होगी तो उनका प्रॉब्लम है मैं इस विश्य से पूरी तरह अनभिग्य हूँ दूसरा विश्य है आखिर महागटबंदन महागटबंदन ये क्यों बन रहा है पांच साल हो गए महागटबंदन ने देश के सामाजी, आर्थि विश्यों को लेकर के कुछ सोचा हो, कुछ कहा आओ एक स्वर से कहा हो, ऐसा हुआ है क्या, नहीं हुआ है अभी भी उनकी हहाँ से दो, दो स्वर निकलते हैं, बिन्न-बिन्न स्वर निकलते हैं और आखिर करें इन हो लोग हो के हैं ये खुद क्यों बचाने के लिए मैदान में सहारा ढूंड रहे हैं एक दूसरी को भी हाथ पकड़ो बच जाएंगे तो ये खेल चल रहा है उनका इरादा एक मात्र मोदी है मोदी को ये करो मोदी को वो करो आप अख़बार निकाल दीजिए पहला पेज तो एक नेता बोलेगा मोदी ऐसा है मोदी वैसा है दूसरा पेज दूसरा नेता बोलेगा मोदी है मोदी वैसा है आप अख़बार के दस पेज निकाल दीजिए दस अलग अलग गड़बंदन के साथ ही अलग अलग स्वार में गालिया देते रहते हैं क्या करेंगे क्यों करेंगे इसके लिए क्या करेंगे ऐसे कोई द्रस्टी रही है ये तो गड़बंदन वाले खुद कहते हैं कि कोई ideological unity नहीं है बट anybody but Modi मतलब ये उनका line है कि anybody but Modi इसलिए वो किसी के साथ भी जुड जाएंगे तो जुड 2019 का चुनाव है वो anybody but Modi versus Modi होगा ये आप मानके चल रहे हैं कि ये आप इस चुनाव को एक challenge मानेंगे कि anybody but Modi and Modi देखिए भारत की जनता चुनाव का दिशा निर्धारित करने वाली है भारत की जनता चुनाव का agent data करने वाली है भारत की जनता के aspirations के साथ कौन है और भारत की जनता के aspirations के खिलाब कौन है ये चुनाव का मांदन बनने वाला है देश की जनता जानती है कि ये पहले decentralized corruption था जो राज्यों में बैठे थे वो राज्यों को लूटते थे जो center में बैठे थे center को लूटते थे अब वो centralized corruption हो रहा है सब मिल जो लाक रहे राज को लूटने वाले भी आ रहे हैं और केंदर को भी लूटने आ रहे है तो देश की जनता ताय करेगी कि ये सब लूटने वालों की ताकत इखटी हो रही है उसके साथ जूड़ना है के नहीं जूड़ना है और इसलिए जनता वर्शीज गठवंदन होने वाला है मोदी तो जनता जनादन के प्रेम और आशिजवात का प्रतीख है और कुछ नहीं है तो आप तो बहुत ही हमबल हो रहे हैं इस मामले में क्योंकि राजनेतिक विशेश अग्यों तो कह रहे हैं जहां पर मोदी एक तरफ और राहूल गांदी एक तरफ आप क्या कहेंगे मानेंगे मैं सपस्ट मानता हूं कि इस बार का चुनाव देश की जनता के आशा अकांशा है उसको बढ़ारेगा कौन वो जनता ताय करेगी उसको नहीं बढ़ाएगा रुकावट परदा करेगा सतर साल का अनुभव क्या है वो भी जनता ताय करेगी जनता ही इस बार निरनायक है तो आप कह रहे हैं आइडियाज और एजेंडा ये इशू होगा और अगर आइडियाज और एजेंडा अगर मानके चले तो क्या एंडिये और एलाइस को जोड़ सकती है अपने गुठ में मायवती जी जोड़ रहे हैं हम लोग 2014 में थे उससे बहुत बड़ी मात्रा में सारे छोटे मोटे दल हमारे साथ जुड़े हैं नौर्सिश में तो हम कहीं थे ही नहीं 2014 के पहले बहुत बड़ी मात्रा में हमारे साथ जुड़ है क्या मायवती जी जुड़ सकती है आपके साथ कौन जुड़ सकता है कौन नहीं जुड़ सकता है और मैं नहीं मानता हूँ कोई समझदार वेक्ति टीवी के सामने इसी चीज़ों का उल्ले करेगा और लेकिन मैं इतना जुरूर मानता हूँ कि देश की जनता इन सारे चीज़ों को जानती है अब तेलंगणा में गड़बंदन का क्या हाल हुआ बुरा हाल हुआ लिग उसकी कोई चर्चाई नहीं करता है वो गड़बंदन का पहला प्रयोग था पूरी तर अभी फल गया अभी जमू किश्मिर में गड़बंदन के सब लोगों ने ताहिकिया था चुनाओं का बहिशकार करेंगे जनता ने नकार दिया 74% वोटिंग हो गय अभी औंसाम के अंदर इसाना गड़बंदन एक बजह था भारति जनता प्रणी एक पजल्जी पंचायतों के चुनाओं में घर बंदन का बुरा हो गया भारति-जनटा पाडी जीद गई अभी त्रिपॉरा के अंदर यहीं घर्बंदन के लोग मैदान में थे מס हिश अपने साथ नहीं रख पा रहे हैं उधर ठाकरे जो हैं वो भी चोकिदार चोर है जैसे लफ्स का इस्तमाल कर रहे हैं जो राहुल गांदी ने उसे पॉपिलर किया हुआ है तो ऐसे में आपको नहीं लगता कि आपके ऐलाइज इस वक्त चुनावी रिजाल्ट्स देखकर थो साथी दलों को साथ लेकर हमने सरकार में सब को जोड़ने का प्रहास किया है आज भी सरकार चलाते हैं तो सब के साथ विचार में मर्ज करकर करके हम चलाते हैं सारे निरणे सहवती से होते हैं लेकिन यह बात सही है कि स्टेट का अपना एक पॉलिटिक्स होता है और हमारे सा कॉंग्रेस का केल यह है हैं आपने देखा का कॉंग्रेस के साथ जितने दल जूटे हैं आक्यर गड़்बंदन की विश्था है कॉंग्रेस को इसे कहले बाग कोंग्रेस आजाए हैं कि जो भी हमसे जूडता है वो फ़लता है फुलता है खीलता है तो हमारी कोशिश यह रहती है हमारे साथी दलма कीले कहिं कुछ चोटी मूटी किसी क्या पेक्षा रहे ये तो उनको मन करता है कि दबाओं डालने से साथ फाइदा मिलता है तो कोई वो रास्ता लेता है किसी को लगता है नहीं मिल बैठ करके बारचीत करने से फाइदा होता है तो वो रास्ता लेता है तो राजनीतिक दलों के अपने नकार करके देश नहीं चलाए जाए जाए। ये जो ब्रह्म पैदा किये गए ना ये तीस साल पहले जो बाते बोली जाती है आज भी वो डायलोग चल दे रहते हैं। मैं चाहूंगा कि मीडिया वर्ड अपने नेरेटिव के सबन में सोचे जैसे सालों से कहते हैं कि भारती जनता पार्टी जनता उत्तर भारती हैं। हम गोवा में सरकार में हम गुजराद में सरकार में हम महाराष्ट में सरकार में हम कभी करनाटक में सरकार में तो यह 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 लोजिक कहां बैठता है यह हम दक्षिन में है इसलिए यह प्रकार का लोजिक ठीक नहीं है दूसरा भारती जनता पार्टी उच्छ वर्ण की पार किसान MP, ग्रामिन जीमन से जुड़े हुए MP, लेकिन एक प्रकार का बना दिया गया, यह होता है, फिर बना दिया गया हम शहरी पार्टी, रियालिटी है कि इतना बड़ा पार्टी, शहरी होता तो हम तो सिमट के रहें, हम तो शहर के भी हैं, गाउं के भी हैं, हम उपर के समा से भी जुड़े हैं और इसलिए जो पुराने जबाने की सोच है उससे हमें बाहराना पड़ेगा आज भारतिय जनता पार्टी का तमिलनाडू में भी MP है और भारती जनता पार्टी का जम्मु कश्मिर में भी MP है भारती जनता पार्टी का नौर्थिस में भी MP है तो भारती जनता पार्टी का विश्ट में भी MP है तो भारती जनता पार्टी चारों तरफ है हम लगातार हमारी पार्टी के विस्तार के लिए प्रयास कर रहे हैं दूसरा सहमना जो लोग है दन जो हमारे साथ चलना चाहते हैं जिन के साथ हम चल सकते हैं हम हमेशा सब के साथ चलने का प्रयास करते हैं हम ताकतवर हो उस राज्य में भी हम साथ चलना चाहते हैं हम ताकतवर न हो उस राज्य में भी साथ चलना चाहते हैं तो साथ चलना ही हमारा सिद्दान रीजिनल एस्पिरेशन्स को बल देने के हमारे मुल्वत सिद्दान से जुड़ा हुआ है। हम होने से पहले चीफ को रिजाइन करना पड़ा और उनका ऐलिगेशन है कि बीजेपी सरकार कॉफर्स खाली करना चाहती है आर बी आई के कॉफर्स इसके बारे में आप क्या कहेंगे। केबिनेट इतना बड़ा निर्णे करें और प्रेस कॉंफर्स में पार्टी का एक नेता उस केबिनेट के निर्णे के कागज को टुकड़े करें। आपने जुड़ी शरी को जो सिन्योरिटी के आधार पर जजज नियुक्ति किये जाते थे ओपनली कहा कि हम आइडियोलोजी के आधार पर जुड़ी शरी को टाय करेंगे और आपने सीनियर जजजों को बाहर निकाल करके फैक दिया था और जुनियर जजज को अपने अनु कह दिया था मालूम है कौन थे उसे मैं क्लानिंग कमिशन के वाइस चर्म है और ऐसा बोला गया था इन लोगों के मुझे सोभाय देता है जहां तक सिभी आई आंत्रीक व्यक्तिकत मामला आया तो सरकार ने नियाईक तो रुकुत से का भी आप लोग दोनों छुट्टी पर चला जिए इंस्टिटूशन हमारी लिए प्रात्मिकता है और विया का सवाल आया स्वायम गवनर साब ने रिक्वेस की अपने नीजी कारणों से और सवाल ही नहीं उड़ता है और मैं मानता हूं कि अच्छा काम किया है और एडी के बारे में कॉंग्रेस का कहना यह इंबारस्मेंट डिरेक्टरेट बन गही है इस और्गनाइजेशन को भी इस्तमाल करा किया जा रहा है जैसे पहले कहा था कि एक वेंडेटा के तौर पर रे थर जीष, प्लुट ढूर्चार कने फारवे किस प्रकार से इंस्टूट karışंद का दूर्पियों कि इन लोगों ने किया है देखिए हम्साड़े चार से बैठारके कि मोधी इन लोगों के खिलाप कदम ने उठा कर रहे में था इता है अभा कि एडी प्रोफिशनल है अपना क वो भारत के कबजे में आता है तो हर हिंदुस्तानी को गर्व होना चाहिए अगर मिशेल को बचाने के लिए कॉंग्रेस पार्टी का वरकर वकिल बन करके पहुंच जाए तब चिंता का विशे बनता है वरना इस देश में तो गर्व होना चाहिए कि चलिए भे एक राजदार आया है सही जांच होगी नयाई निगरानी में होगी तो देश का दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा उसके बजाए आप अपनी पार्टी के वकील को भेज करके आप उसके मदद का लिए पहुंच जाते हैं चिंता का विशे तो यह है उन्होंने तो नाम भी ले लिया है मिस्स गांदी कहा इटालियन पुत्र कहा मेरे पास मेडिया रिपोर्ट है मेरे पास और कोई जान करी नहीं जी रफाल का मुद्दा जो है उस जहाज को लेकर राहूल गांदी ने सीधा सीधा आप पर करप्शन क्रोनी कैपिटलिजम इसका अलिगेशन किया है लेकिन आप चुप रहें आपने कभी कुछ नहीं कहा उन्होंने कहा कि अनेलंबानी आपके दोस्त है आफसेट में आपने उनका नाम लेकर फ्रांस के प्रेजिडेंट पर प्रेशर डाला डसौर पर प्रेशर डाला और उसकी वज़े से रफाल खरीदना पड़ा ज्यादा दाम दे कर खरीदना पड़ा लेकिन आप कोई सफाई नहीं दे रहे हैं आपके पार्टी के लोग दे रहे हैं आपने कुछ नहीं किया और सीधा-सीधा आप पर इल्जाम था नमबर वन ये मेरे पर व्यक्तिगत आरोप नहीं है एक सरकार पर आरोप है सरकार पर आओ मेरे पर व्यक्तिगत आरोप है तो उनको खोच करके निकालना चाहिए कि किस ने दिया, क्या दिया, कहां दिया, कहां रखा, सब निकानना चाहिए हो ने दूसरी बात है, कि साउसत में मैंने विस्तार से इसका जवाब दिया है जहां भी मुझे पब्लिक में बोलने का मोका मिला है, मैंने इस विस्तार को से बताया है तीसरी बात है सुप्रीम कौट तक मसला क्लियर हो चुका है सुप्रीम कौट ने उसके बाल की खाल उधेर करके सारी चीजे निकाल कर रखे रख दी है फ्रांस के रास्पत्री जी ने बयान दे दिया है भारत के प्रधान मंत्री ने बयान दे दिया है उनको इतना कर लीजिए जो इतने सवाल मुझे पूछ रहे हैं बेज जब भी बोले तो आप इतना कोई मीडिया में हिम्मत होनी चाहिए उनको पूछे कि ठेलिए भे आप बताईए सिद्ध कीजिए आप जो आरोप लगा रहे हैं हमें बताईए ऐसा पत्थर मार के भाग मत जाएए कीचर उचाल करके भाग मत जाएए ये तो सवाल पूछे उनको कहीं तो देख भी यहां का लिंक यहां यहां का लिंक यहां है ये तो दे नहीं पारें बोलते चले जा रहे हैं जी अब मुझे बताईए उनको ये बोलने की बिमारी है तो मुझे बार-बार उसे में उलते रहना चाहिए किया मैंने एक बार जवब दे दिया पार्लामेंट में दे दिया सुप्रिम कौर से मामला आया दूसरी बात है देश में चर्चा यह होनी चाहिए कि आध्यादी के बात लगातार डिफेंस दिल हमेशा विवादों में क्यों आये है ऐसा कौन सा वरकल्चर बना है कि देश में इस प्रकार से डिफेंस दिल को ही विवादों में डाल करके हमारे देश की सेना को और दुडबलकर्ना कर सलियंतर को और कों कर रहा? क्या कारण है? दूसरी बात है Def性 डिल में दलालों को क्या जरूरत है? क्या इ दलालों के बेना defend डिल नहीं होता? तीसरी बात है Make-In India अगर 70 साल पहले शुरू वा था भारत खुद अपने सस्त्र बनाता तो यह बाहर से जो मराई खाने वाला रास्ता है वो बंद होता कि नहीं होता है मेरा गुना यह है कि मैं मेकेन इंडिया के कोशिश कर रहा हूँ मेरा गुना यह है कि हिंदुस्तान में जिना को जो जरूरत है वो हिंदुस्तान में बननी चाहिए तक ये सारे बाहर से जो स्वाधिवाजी हो रही है बंध होनी चाहिए और इसलिए मैं लगा हुआ हूँ मैं टेक्नलोजी ट्रास्फर करने के लिए लगा हूँ यहां कोशिश कर रहा हूँ दूसरी बात है जो लोग सेना को दुर्बल बनाना चाहते है आरोप के मर देते है क्या मुझे मेरे पर आरोप लगे इसकी चिंता करनी चाहिए कि मेरे देश की आवर्शक्ताओं को पुरा करना चाहिए मैंने टाई किया है जितनी गालिया पड़ेगी मैं खाऊंगा जितने आरोप लगेंगे लगने दीजिए मैं इमानदारी के रास्ते पर चलूँगा राश्ट रक्षा को प्राक्विक्ता देते हुए चलूँगा मैं मेरे सेना के जमानों को उनके नसीब पर नहीं छोडूँगा उनकी जो भी रिक्वार्मेंट है उसको खरीदना पड़ेगा तो प्रक्रियाओं को तेजगती से चला करके करूँगा मुझ पर आरोप होते रहेंगे तो भी करूँगा क्योंकि मैं इमानदारी और सत्य के साथ जीने वाला इंसान हूँ इसलिए जूठे आरोपों से डर करके मैं मेरे देश की सेना को दुरबल नहीं कर सकता हूँ मैं मेरे देश की सेना को निहत्थी नहीं कर सकता हूँ देश को जो आवश रकता है वो मिलना चाहिए सीना की बार चल रही है तो मैं सर्जिकल स्ट्राइक्स पर आती हूँ जब स्ट्राइक्स हो ये उसके बाद बहुत से पूर सैनिक उन्हें कहा कि स्ट्राइक्स का राजनीती करण नहीं होना चाहिए था लेकिन हर election में जो उसके बार जो election हुए है बीजेपी उसे एक success और एक political तौर पर उसका इस्तमाल कर रही है क्या ये गलत है पहली बात है कि मैं स्वयम इसमत का हूँ कि surgical strike का राजनीति करन नहीं होना चाहिए उसमें तो कोई विवादी नहीं है लेकिन जब surgical strike हुआ तो किसी सरकार के मंतरी ने बयान नहीं दिया है न प्रधान मंतरी ने बयान दिया है सेना के अपसर ने देश को जानकारी दी और वो भी इंफर्मेशन दी है और वो इंफर्मेशन यहां दी इतना नहीं टेलीफॉन करके पाकिस्दान को भी बताया गया था और जब तक पाकिस्तान को सुचीत नहीं किया तब तक हिंदुस्तान के मीडिया को भी नहीं बताया गया था और सेना ने खुद ने आकर के अपना एक डिटेल डिपोर दिया था वहीं बात समाप तो हो गई थी लेकिन देश का दुरभाग यह है कि उसी दिन पॉलिटिकल पार्टी के कुछ लीडरों ने सर्जिकल स्ट्राइक पर शक खड़ा किया पाकिस्तान के लिए तो इस प्रकार से बोलना जरूरी था कोई को उनको वहां मोरल टकाय रखने के लिए आवशक था लेकिन जो बात पाकिस्तान बोल रहा था वो हमारे देश के लोग बोल रहे थे अपने बात को बजन देने के लिए उधारन भी पाकिस्तान का दे रहे थे राजनीती करण वहीशे शुरू हुआ आपने देश की सेना के लिए अनाप सनाप सब्द बोले और मैं मानता हूँ कि जिनों ने इस प्रकार से देश की सेना पर इस प्रकार के आशंकाय की है सर्जिकल स्ट्राइक पर आशंकाय की और पहले ही दिन बयान बाजी करकर के इस प्रकार से उसको रौन दालने कोशिश की वो गलत हुआ है और इसलिए मैं स्पष्ट मत का हूँ कि इसका कतही राजनीती करन नहीं होना चाहिए दूसरी बात है सहिने का गवरव करना उतना ही जरूरी होता है सहिने के पराक्रम का वरणन करना उतना ही जरूर होता है देश के प्रधान मंत्री के नाते, देश की सरकार के नाते और देश के नागरी के नाते हम सब का दाइत में बनता है कि 62 के लड़ाइक में भी हमारे सेना का पराक्रम हो तो उसका जिक्र करना चाहिए सर्जिकल स्ट्राइक में हमारे सेना का पराक्रम हो तो उसका भी जिक्र करना चाहिए देश के जीने बनने वाले लोगों के गवरवगान अगर हम नहीं करेंगे तो कौन करेगा तो गवरवगान को राजनीती करण कहना अनुचीत है सर्जिकल स्ट्राइक्स ये सवाल मैं पूछ रही हूँ बतानी जवाब आप देंगे की नहीं जो surgical strikes जिस दिन हुआ, तो कहा जाता है कि आपको live information दिया जा रहा था, आपको step by step पता था कि क्या हो रहा है, उस वक्त आप क्या सोच रहे थे, क्योंकि ये संभव था कि surgical strike operation successful ना हो, तब उसकी जिम्मेदारी भी आप पर होती कि एक botched strike है, और ये भी हो सकता था कि लोग आप ने पाकिस्तान पर आक्रमंड किया, आप जंग छेड़ना चाते हैं, उस वक्त आपके मन में, क्योंकि ये पहली बार था कि as a prime minister you were taking such a step, तो आपके मन में उस वक्त क्या था? देखे, जब उरी की घटना घटी, और जिस प्रकार से हमारे सेना के जवानों को मार दिया गया, जलाया गया, उस घटना ने मुझे बहुत बेचेन बना दिया था, और मेरे भी तर एक आक्रोस था, मैं बेचेन हो गया था, मैं केरल गया था, मैंने केरल में पब्लिक मिटिंग में इसका जिकर भी कर दिया, कि कि मैं अपने आपको रोक नहीं पा रहा था, लेकिन मैं एक लोगतंत्रिक ववस्था का प्रतनी दिया हूँ, और मेरा व्यक्तिकद गुसा, मेरा व्यक्तिकद आकर उसमारी व्यक्तिकद बेची नहीं, इस पर व्यवस्था पर कभी प्रभाव नहीं होना चाहिए, मैं संतुलत समझता हूँ, लेकिन ऐसा हुआ क्यों उसके लिए मैंने सेना के लोगों से लगातार चर्चाए की, लेकिन मैंने अनुफ़ाव किया कि मुझसे तो सेना के अंदर आग ज़्यादा लगी हुई है, वे किसी भी हालत में, इस परिस्थिती में, देश के जवानों के मौरल के लिए भी उनको न्याय दिलाना चाहते हैं। तो मैंने उनसे कहा का आप पुरा डिजाइन करके लाइए, मेरे पास क्या है क्या है और मैंने कहा आप चीतना भी कर सकते हैं, करिए, अब सोचने में कमी मत करना, फिर बैठके ताए करेंगे, कि इतना कर सकेंगे, नहीं कर सकेंगे, मैंने उनको खुली छोड़ दी, उन्हों बरा प्लान किया, वो लेके आए मेरे पास, दो बार हमको डेड़ बदलनी पड़ी, इस आपरेशन की, क्योंकि मैं फुल सिकुरिटी चाहता था, अकिर कर आपरेशन ताए हुआ, मैं जानता हूँ कि ये बहुत बड़ा रिक्स था, और रिस्क मुझे राजनी थी, फाइदे और नुक्षान वारा रिस्क में कभी सोथता नहीं हूँ, मेरे जवान, उनका कोई नुक्षान नहीं हो रहे हैं, क्योंकि वो हमारे शब्द पर जिंद्गी लगाने लिए निकल पड़े हैं, तो उसके लिए जो कुछ भी साधनों की जरूत थी, उसको भी कुछ साधन भी चुटाए गए हैं, तक कि कोई तकलीफ नहीं हो, दूसरा यह तहय किया कि उनकी ट्रेनिंग होनी चाहिए, तो ट्रेनिंग बड़े स्पेशल तरीके से की गई, और वो भी सिक्रेश से मैंटेन करने तो स्पेशल ट्रेनिंग की गई, उसमें भुभाग, वहां की अर्चने उसको भी देखा गया, क्या-क्या रुकावटे आ सकती, इमेजिनेशन करना, उसकी भी चिंता की गई, और मैं इन चीजों को, मेरे लिए एक बड़ा लर्निंग एक्स्पेरियंस था, तो मैं भी उसको ज़रा, बड़े चाहु से समय द जो डेट हम करेंगे, कौन कहां रहेगा, उसका मेंन टीम के लोग, वो भी ताई किया, और ताई ये किया, सुर्यों दे, कि पहले हमारे लोग बापिस आ जाने चाहिए, और मैंने इस पस्ट आदिश दिया था, कि सफलता मिले या विफलता, उसकी चंता छोड़ देना, ले जो इस मोह में पढ़ जाएं, और फिर लंबा खीचले ऐसा नहीं, जो भी करना, लेकिन मैं मेरे जवानों को मरने नहीं दूँगा, ये मेरा पहला, उनको वेल एक्रिप्ट किया गया था, वेल ट्रेंड किया गया था, और उनको खुद को निर्णे करने का मौका दिया था, कि पताओ वेशना बड़ा रिस्की काम है, तो चाट करके लोग निकाले थे, इस प्रक्रिया में थोड़ा समय भी गया था, देश में भी आक्रोष था, मैं लावी कॉंटेक में था, चीजे था, लेकिन सुभे जानकारी आना बंद हो गया, सुर्यदय होते तक मैं फिर बेचन होने लगा हूँ, मैं मन में होता था कि क्या हुआ भई, गंटे पर से कुछ ख़बर नहीं आ रही है, पन्दा तो लगाता रहा रही थी, दिख ले हैं, पहले टुकड़ी ये, दूसरे टुकड़ी ये ऐसा है, लेकिन सुर्यदय होने के बाद भी, मुझे ख़बर नहीं आने लगी तो मैं थोड़ा बेचन होने लगा हूँ, अब मैं भी नहीं चाहता कि मैं अपनी तरफ से उधर कॉम्मिनिकेट करूँ कहीं और तकलिव हो जाए तो, काफी, याने करीब करीब सुर्यदय के भी एक घंटे के बाद, वो समय मेरे बहुत कठीन था, बहुत मुश्किल था, क्योंकि मैं जिंदा लोटने के ख़बर सुनने के लिए मैं बना लाद, वहां कितना नुक्सान हुआ वो बात का विश्य है, लेकि मेरा जवान जिंदा लोटने मेरी पहली प्राद फिकता थी, फिर एक ख़बर आई, करीब गंटे भर के बाद, कि अब वापिस हमारी सिमा में पहुंचे नहीं है, लेकिन हमारी दो-तीन टुगडियां सेफ जोन में आ गई है, लेकिन चलने निकलते और कोहीं, रेंगते हुई निकलते तो समय लगेगा, लेकिन अब हमारा सेफ जोन है, इसलिए आप जिंदा मत कीजिए, मै चलना, अब आखिरी वक्ति आ गया, तो फिर हमने केमिनेट कमिटे ऑन सेकूरिटी की मिटिंग बुलाई, और उनको मिडिया ने, आर्मी के लोगों ने आकर कि जारा ब्रीट किया, उसके बाद, पाकिस्तान को बताना, एका हमने कामिनेट कमिटे ने सेकूरिटी दे टाय कि और पहले पाकिस्तान को सुचरा करूब बो ऐसा ऐसा हुआ है, और उसके बाद, बीडिया को बताना, तो पाकिस्तान के लोग केलिफॉन पर आते नहीं थे, बीडिया को गैरा बज़े बुला लिया था, मिडिया भी परिशान था कि ये क्या बात है, बोलते नहीं कुछ, ब एकसेटमेंट भी था चिंता भी थी और मैं पूरी तरह खुद इन्वाल था बारी की नजल ले रहा था लेकिन जिस प्रकार से आपरेशन किया जिस बारी के से किया हमारी सेना की शक्ति का मुझे एक नया परिचे हुआ जी हमारी सेना में ये जो सामर्थ है अध्वूत है जी और मैं तो सर जुगा कर उनको नमन करता हूँ कितनी बारी के से इतनी परफेक्ट लिए उन्होंने प्लान किया और इसलिए गर्व होता है हमारी सेना पर सर्जिकल स्ट्राइक्स के अबजेक्टिव क्या थे क्योंकि अभी भी गुस्पैटी आ रहे हैं क्रॉस बॉर्डर टेररिजम अभी भी है कश्मीर में वाइलेंस का स्तर अभी भी कम नहीं हुआ तो क्या वो एक डेटरेंट के तौर पर इस्तमाल किया गया था लेकिन उसके बावजूद ये सब कुछ हो रहा है तो क्या सर्जिकल स्ट्राइक्स और भी होंगे या एक पॉलिसी बन गई है कि क्रॉस बॉर्डर हम करेंगे हॉट परस्यूट हम करेंगे पहली बात है कि इन चीजों को मैं मेडिया के सामने कहना उचित नहीं मानता हूँ वो ठीक नहीं होगा मेरे लिए किस रणदीती से चलना कैसे चलना वो जिस तरपर होता है वहां हो रहा है होता रहा है दूसरा 65 के लड़ाई हुई विभाजन हुआ उस दिन भी लड़ाई हुई तो एक लड़ाई में पाकिस्तान सुधर जाएगा ये मुझे लगता है कि सोचने में बहुत बड़ी गल्ती होगी पाकिस्तान को सुधरने के लिए तो अभी और समय लगेगा पाकिस्तान की बात है आपने जब ओथ टेकिंग के टाइम आपने नवाज शरीफ को नियोता दिया आप खुद लाहोर चले गए इमरान खान के शपत लेने से पहले आपने उन्हें मुबारक बात दी उस वक्त तो लोग कह रहे थे इतनी उतावले क्यों हो रहे है मोधी जी कंग्राचिलेट करने में क्या नोबेल प्राइस उनका गोल है क्या और आपने इतने कदम उठाएं लेकिन इसके बावजूद भारत पाकिस्तान संबंध बिल्कुल ही खतम से हो गए है डायलॉग शुरू नहीं हुआ है तो अब जब इमरान खान आ गए है और उन्होंने कह है करतारपूर कोरिडोर के बाद जब वो खुद कह रहे हैं कि डायलॉग होना चाहिए इन पांच महीने में इलेक्शन के पहले क्या भारत पाकिस्तान डायलॉग शुरू हो सकता है नंबर वन भारत ने कभी भी चाई यूपीय सरकार हो चाई एंडिय सरकार हो भारत की किसी प्रधान मंत्री ने डायलॉग का विरोध नहीं किया है यह हमारी कंसिस्टन पॉलिसी है कि हम बाचीत के पक्ष में हैं हमारे देश की एकंसिस्टन पॉलिसी यूपीय एंडिय नहीं है यह मोधी मनमोंजिंग नहीं है कॉंस्ट कंसिस्टन पॉलिसी है कि हमारी हम चर्चा क करने के लिए आरे हैं ऐसा नहीं कि यह विशेव होगा तो नहीं करेंगे विशेव होगा ने विशेव पर जब कि भारत का ग्राउंड बहुत स्ट्रोंग है हमारा कहना इतना ही है कि बंबंदूक मैं बाच्ची सुनाई दे देती है आतकवाद बंद होना चाहिए क्रॉस ट्र बनाई हुए हैं हमने दुनिया में वाताउन बनाया है आज टेरिस्टों को मदद करने वाला पाकिस्तान अलग तलग पड़ गया है यह अगीकत है और दूसरी बात है घटनाएं भी कि सिमिध हुई है आज मानोता में विश्वास करने वाले कानून में विश्वास करने वाले देशी एक गंडिता में तो आप क्या इमरान खान के जो बयान पर आप कुछ सिंसिर्टी देखते हैं मसलां अगर वो आपको नियोता दे सारक संमेलन में शिर्कत करने के लिए तो क्या आप इसलामबाद जाएंगे सार्क में अगर सार्क हेड्स ऑफ गवर्मेंट मीटिंग के अगर वो अगर नियुता देते हैं तो पुरानी कहावत है बैन विल रिच दे ब्रीच उसी को मैं द्वाराओं को और क्या कहूंगा चलिए अब हब चाइना के बात करते हैं आप शी जिन पिंक को गुजरात ले गए आप बारा या तेरा वारी मिल चुके हैं लेकिन जवाब में भारत को डोकलम मिला क्या आप भी जवालना नेहरू की तरह धोका खा गए दुकलम में भारत ने क्या क्या उसके आधार पर भारत का मुल्याकन होना चाहिए और भारत के साथा कोई घटना नहीं कटी जिसको आप धोका कैसकते हैं लेकिन हमारा मुल्भूत रहा है कि हम पडोसी देशों से मित्रता चाहते हैं या सिरंफ इस सरकार नहीं हिंधुस्तान के सभी सब्कारों का रहा है क्या पड़ोसी से अच्छे सबन चाहते हैं हम पड़ोसी देश साऱ हमारी तरही आगे बड़े यह हम सब्सक्ताइए आपके उपर यह बीःоп लगा जाता कि जो foreign ट्रिप्स हैं आपके एक तो बहुत ज्यादा है और दूसरा ये फोटो अपर्चुनिटी ज्यादा है और कॉंक्रीट स्टेप्स जादा नहीं होते इसमें देखिए सभी प्रधान मंत्री के करीब करीब इतनी ही याक्रा होती है क्यों ज्यादा फरक नहीं है आप अगर हिसाब लगाएंगे क्योंकि अब इंटरनेश्टल फॉरम बहुत बन गए हैं माल्टिलाटरल फॉरम तो आपको जाना ही पड़ता है समीठ है बिने बिने प्रकार की अचा प्रधान मंत्री से नीचे के लेवल का करते हैं तो वहां हमारी आवाज सुनाई नहीं देती है उस पॉरम में तो यह एक परकार से अनिवार यह हो गया है पहले तो एक यूएन जनरल एसमली हुआ करती थी तो एक प्रकार यह हो गया है और वो मेरे साथ नहीं मनमुन सिंचो के भी करना पड़ता था मेरा इतना ही है कि मैं जाता हूं अगर एक देश में तो बगल की एक दो देश करके आता हूं तो कम खर्चे में कम समय में अधिक काम हो सकता है तो मैं भारत क्या दुनिया भर के अंदर अ थे वहां भी कोई नोटिस नहीं करता था जहां से जाते थे उनको यह पता नहीं था गया क्या आए अब मेरा के साथा है कि मैं जाता हूं तो पता भी चलता है कोई कि मैं वहां लोगों से मिलता हूं कुछ काम करता हूं कुछ नेरे करता हूं और मैं मानता हूं देश के of action पूरा नहीं हुआ आपको लगता है आपका वाइदा पूरा नहीं हुआ अभी तक ये बात मैं आज भी मानता हूं जब टीवी के लोग मुझे पूछ रहे थे तो बेरे भीतर से निकली हुई अजया आवाद थी वो कि मा गंगा ने बुलाया है और एक बेटे के रूप में मैंने इमानदारी से प्रयास किया है पांच राज्ये इसके साथ साथ लेकर कर मुझे चलना है अभी तो चार राज्यों में भाज़पागी सरकार है तो थोड़ा सरर हो गया पहले अलग-अलग सरकारे थी तो उनका उस देना नहीं चाहता हूँ लेकिन हमने एक काम जरूर किया जब राजी गांदी के जमाने से इतले पैशे खर्च किये गए यह सफलता क्यों नहीं मिली तो हमने उसका पूरा अध्यें किया अध्यें करने के बाद उसमें जो कमिया थी उसको कैसे ठीक किया जाए तो हमने पूरी राणदीती उस प्रकार से बनाई है और काफी अच्छा प्लानिंग करके काम किया है अब आप देखिए 120 साल पुराना एक नाला जो करोडों लिटर पानी गंदा पानी गंगा में डालता था 120 साल के बाद अभी वो बंद किया गया अभी चार हजार गाओं जो गंगा के तरप पर है वो सभी ओपन डेखिशन फ्री हो गए है जीतने भी नगरपाली काये महनगरपाली काये हैं वहाँ अभी में बनाज गया तो वहाँ भी बहुत बड़ा एस्टिपी का प्लान हमने लोक तो सावारे सिवीर प्लान अब यह क्रस्ट्रक्शन लगता है दो दो तिन तिन साल के प्रजेक होते हैं सारे चल रहे हैं कई मात कई हो चुके हैं कई हो रहें अब दूसरा जो बड़ा चलेंजी काम आने वाला है वो जितनी नदिया जूडती है गंगा जी में वो भी तो के मैं सुद्धता दिखाई देने लगी है लेकिन इससे मैं संतुष नहीं हूँ यह तो अभी लेकिन हम हमारे दिशा सही है हमने जीन चीन चीजों को हाथ में लिया है सही दिशा में पकड़ा है और यह हो जाएगा उसी प्रकार से कॉंट्रेक्श सिस्टिप हमने अब उसकी क कि में मुंसिपाल्टी चला ना पाए और इसलिए वो बंद हो जाए फिर से गंदा पानी जाना शुरू हो जाए तो इन सेरी चीजों को लेकर कर रहे हैं और मैं मानता हूं कि यह परणा मिलेगा तो चुनाव आप बनारस से ही लड़ेंगे क्योंकि चर्चा में आया है कि श कैसा महसूस हुआ और क्या आपने सूचा भी कभी कि राहुल गाद्धी आके आपको गले मिलेंगे और फिर आंख मारेंगे साइड में बैठे वोए व्यक्ति के साथ उस वक्त कैसे फिले कैसा महसूस हुआ आपको और इन साड़े-चार साल जो आप सांसद रहें उसके बार हमारे सभी सांसद वक्ता हुई जरूरी नहीं है लेकिन सांसद दर्ति से जुड़ा हुआ होता है किसी भी दलगा हो उसको बहुत बारीकियों का पता होता है जो सरकारी फाइलों में रिफ्लक्त नहीं होती है जितनी ज़्यादा बहस होती है उस मंथन में से अमरित निकलता है और इसलिए मैं इस मत का हगरे हूँ कि बहुत व्यापक चर्चा हो खुल करके चर्चा हो और इशू की बारीकिय की चर्चा हो दुर्भागे से ये दिरे-दिरे-दिरे-दिर कम होता चला जा रहा है इससे देश का बहुत नुक्षान हो रहा है मानो आट गंटे बहस होती है तो आट गंटे तक सरकार को घेरने का मोका मिलता है सरकार की बारीकियों से अलोचना करने का मोका मिलता है इससे सरकार में बैठी हुई जो बिरोक्रसी है वो भी चोकन नहीं हो जाती है उनको भी लगता है अभी तो सिरफ राज नेताओं पर छिटा कैसे हो जाती है political mileage किसे का कम किसे का अधिक होकर के बाद चिटा व्यवस्ता पर जो दबाव पैदा होना चीन वो नहीं होता है सौसत का काम है व्यवस्ता पर दबाव पैदा हो कि हर बिरो के सी को लगना चाहिए पहले तो एक लेक्यों आता था तो प्रेнов बिरो के से हिल जाते थी अज वह श्तिति नहीं हुए यह चिंता का विशय है और इसलिए मैं चाहूंगा कि लोकतंत्र में हमारी संसद और जागरत हो और सजग हो हमारे संसद जो चुनकर के आते हैं उनको अपनी बात बताने का अवसर मिले मुठी भर लोग इसको दबोच करके बैठ गए हैं उन्होंने लोकतंत्र का बहुत मुख क्या है तो आखरी सवाल प्रधान मचीदी जी की साढ़े-चार साल के बाद आपको अपने टैनियोर में एस प्राइन मिनिस्टर आपको कोई रिग्रेट किसी चीज़ के बारे में रिग्रेट और सबसे अच्छा क्या लगा आपके टैनियोर मिग्रेट जो क्या काम था जो आपको लगता है कि ये काम करने में बहुत आनन्द आया और ये काम रहे गया ये रिग्रेट देखिए ये निनने मैं जनता पर छोड़ देता हूं कि मैंने जो काम किया है उस काम से उनको संतोष हैक नहीं है अच्छा लगा या नहीं लगा ये एक बात जरूर है जो इसका मुझे आश्यर तो नहीं है जो एक लूटियन दुनिया मानते है उसको मैं ना अपने में ला सका हूं ना अपना बढ़ा सका हूं क्योंकि ने मैं अपने में लाना तो चाहता नहीं था क्योंकि मैं एक बैग्राउंड डालक है तो एक नॉन एल उनको मैं जीत नहीं पाया हूँ, कोशिश कर रहा हूँ, कैसे जो तत्व है, उनको कैसे जीत पाऊँ, कोशिश करूँगा। आनन्द किस बात का आया, अज प्रधान मंतरी, अज प्राइम मिनिस्टर आफ तो वर्ल्ड's most populous democracy, एक बहुत बड़ी जिमेदारी थी आपको, जो दी गई थी, अब साड़े चार साल में किस बात का आपको बहुत आनन्द आया, रेप्रेजेंटिंग इंडिया। देखे मुझे हर पल आनन्द आया है, मैंने हर काम आनन्द से किया है, हर काम खुशी से किया है, क्योंकि मेरे हर काम में सत्यता है, पवित्रता है, इमानदारी है, और सवा सो करोर देश से आगे पीछे कुछ नहीं है, और इसलिए हर पल काम करता हूँ, इतनी महानत करता हू आनन्स करता हम और उसलिब आसमे से यह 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 अनन्द आ यह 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 यानन्द नहीं असा नहीं नीकाल सकता हूँ दन्यवाद प्रिदान नंत्री जिया आपको भी दन्यवाद फिर से एक बार नववर्ष की देश्वाजियों को, धर्षकों को, येनाई को, सबको भहत वा शुक्वामनाए. दन्यवाद. All right, 90 minutes interview by the Prime Minister of India, the first interview in 2019 and possibly the most comprehensive interview that we have seen of the Indian Prime Minister till date in his entire tenure. और घ्री पुसिल होंगानी भी सीम्हाइमाऊ कि रख किम प्रफेश रहाँ कि अंक जान चाहिन प्रफेयर कि बीजिए भी टॉद्गू छाहिवाज बीजिए ओॉर्फेड़ विए इसभी घ्चामाँ चाहिए भी अवी इसवेर फ्रींटे कि अव्या सुछी इंदा व्यूस् प्रिकिर्ट परकाष्श फुट्याश इटो इस फिल्ट इए लिए इन एफ से एंड भी रहाश फिल्टाने इन शैवीं से फिल्ट आजीज एदिश्ट करस्व वागा इसर स्ट प्री टाव चाह विज्ट इंट कुछ ऑर करका दो इस एफ दूर कर दिए से फिल्टिंट इन् अविताब सिना, लिड़ार भारतिय जनता पाटी, शर्वान सुझ भारतिय जनता पाटी, सरवन दसूजू, में सब्सक्राइब हैं, नहीं है पर्मिस्ट रहुल श्रफश्राश तर्फिश्ट रहुलिए लिए बाहुल श्रफश्राश्वास। How would you rate this interview and what were the biggest highlights for you in terms of the questions that he answered? अजीत, जीए में? Allright, we're gonna try and get that audio line corrected with Ajeet Jhaeg till that, till we do that. Let's, all right, we have Rahul Srivastava now. Rahul, if you're there with us, once again over about 90 minutes, sitten पोती हैसि अतरों सूब्हें सिर्ध सेवेल अप्रेंसे लाבה इंतरों प्रे इन्ट एन्यक्स dollars Sam hit रचार अगेस्टांगा। इम एविक तरह कुछ्जास अजिए टिर्यूल इप жांज निश्टीर अपनी प्रेथ मिनसेध डिम्मेड़ांदाने कलि तो और्या जारेर। अबार्मिनेंट कर दोए बेस्टे ग्काराइट्स पेस्टे इंट ठीस प्राइब तरिया जाज़ घ्राइट्ट इंगान। टे एक पर्स्री जालेम थे परिख टो इन पू बदान। बेरे जाज़ गवार उज़ कर देड्याख ग्यूंज तरो ट रो खेस्टेस्ट व्यूमे ़िर स्टेक्ट परहलों कहीं वBaby नहीं सेंटेक्自चा courts आजे लिएक्स परड़न्वानी था इस शनीमदात मेश लेक ही नहीं है, अर्पिर जाने मु की एंगाने हैं मेर पून ऑज्ON कर्डरि देना जा hex, ह sürकाived in the आप्रिकर बाना अन्राव जडर्वेट यार्थ अजि पुर्ष छिर अजी आजीत विजसी आजीट को आजीग टीजिड इन ओ शीट पॉसलिए कि अवर्थ ए्ट एट सिंट कोई जार्व प्रवेस्जिट्टरूईन और इस य जिड़ एट इस ती ळस्सेम जाखर उस्टना प्राहिए प्रेश्चिया था? और भीयम्हें थे जोई लिए इस्तिति रट्रोलुई युश्यविज ओन्वेशतर कोशिए इंट किया नहीं आदी प्रेश्टेरिग से अर्थ आग्छें अगिउन अच्छेश पो इसूब थे रूट्सिए जानती विए इस समय ब्रॉफय इंट्र कोश निए इन पूसिट मैं, मेरा मुझे और मैंने, हजारों बार, नहीं है, नहीं है। अब्वे मिनिट में, सब कुछ मोदी जी की मैं पर के चारों तरफ इर्द गिर्द घूम रही थी। मोदी जी बड़ी विनम्रता से हम कहेंगे, कि आपकी मैं ने ही इस देश को नीतिगत तोर से 55 महीने में बरबादी की कगार पर लाखडा किया है। 2019 में भी अगर पहले दिन की शुरुआत ही मैं मेरा मुझे और मैने से करेंगे, तो देश भी फिर हमकी और चल आपको चलता करने की तयारी कर रहा है। सो दिन अब आपके बचे हैं और उल्टी गिंती चालू है। देश उमीद कर रहा था के दस वो मुद्दे जो आपने इस देश से 55 महीने पहले वादे किये थे, उन पर आप प्रकाश डालेंगे। देश को बताएं मोदी जी, पहला, 15 लाख जनता के खाते में आए या नहीं। दूसरा, देश को बताते के 80 लाख करोड काला धन, जो 100 दिन में वापिस आना था, 55 महीने के बाद एक रूपिया भी उस पहले थे।